नमस्कार, मैं माथुर, आप देख रहे हैं CITY NEWS BAREILLY। यूपी में भी Hizab पर सियासत गर्मा चुकी है और उसके बाद कर्नाटक से शुरू हुआ ये विवाद अब देश भर में गर्माता जा रहा है। यूपी में भी Hizab पर सियासत शुरू हो गई है, जहां ही बरेली के मौलाना तौकीर रजा ने Hizab को लेकर विवादित बयान दे दिया है। उन्होंने जहां एक और Hizab पर आरएसएस और भाजपा पर निशाना साधा, तो वहीं उन्होंने कहा कि इन्हें Hizab से परेशानी नहीं है, बल्कि हमारी बेटियों को सही से निहार नहीं पाते हैं। साथ ही उन्होंने जीन्स और शॉर्ट्स पहनने पर भी ऐतराज जताया है। इसी के साथ ही Hizab पर शुरू हुई सियासत अब लड़कियों के जीन्स और शॉर्ट्स पहनने पर भी शुरू हो गई है। हाल ही में कांग्रेस को समर्थन देकर धर्म संसद लगाकर अपने विवादित बयानों से चर्चा में आए आईएमसी इत्तेहाद मिल्लत काउंसिल के अध्यक्ष मौलाना तौकीर रजा ने एक बार फिर से विवादित बयान दे दिया है।
मैं बता रहा हूँ, साजिश हंड्रेड परसेंट साजिश। भाई Hizab के पीछे ये पहला वाक़या नहीं है, कर्नाटक में पहला वाक़या हो सकता है, लेकिन Hizab के लिए तो एक ज़माने से, एक ज़माने से ये लोग मुहिम चला रहे हैं, क्योंकि ये हमारे देश में पश्चिमी सभ्यता लाना चाहते हैं, अंग्रेजियत फैलाना चाहते हैं। अब ये बताइए कि लेस्बियन और गे, ये क्या हिंदुस्तानी सभ्यता हो सकती है? हिंदुस्तान में कौन, हम कानून के मानने वाले हैं, लेकिन हम, हमें चाहे कानून विरोधी कहो, लेकिन हम सख्ती से मुखालफत करते हैं ऐसे कानून की जो हमारी बेटी को या हमारे बेटे को, अ, अ, इस बेराह रवि की तरफ ले जाता है। कौन ऐसे माँ बाप है, हिंदू या म-, मुसलमान, जो ये चाहेंगे कि उनकी बेटी लेस्बियन बन जाए? तो ये पाश्चात्य जो तरीके, अंग्रेजी लिबास, हमारी, हमारी बेटी, हमारी बेटी अगर बुर्क़े में है तो इन लोगों को बुर्क़े से परेशानी नहीं है, इन लोगों को हमारी बच्ची को ठीक तरह देख नहीं पा रहे, उसको निहार नहीं पा रहे हैं। वो चाहते हैं कि जीन्स पहन के वो जाए सड़कों पर। और जिस तरह मैं आपसे पूछता हूँ कि सड़क पर जो, जो, जो लड़की अर्धनग्न कपड़े पहन के निकलती है, क्या उसको, उस पे जो नज़रें पड़ती हैं, क्या वो, अ, लोग उसको बहन या बेटी की निगाह से देखते हैं? इस किस्म का जो माहौल बना जा रहा है, तो आप शॉर्ट्स पहनाइए, स्कर्ट पहनाइए, हमें कोई दिक्कत नहीं है। हम पर्दा आप पे नहीं थोप रहे हैं, हम पर्दा पहन रहे हैं, हमारे बच्चों को पर्दा पहनने दीजिए, इसमें कहाँ क्या दिक्कत है। और मैं देखिए, ऐसा है, ये तमाम चीज़ें जो चल रही हैं, इनके पीछे आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी है, क्योंकि पांच राज्यों के चुनाव चल रहे हैं और उनको अपनी हार साफ नज़र आ गई है। अभी अट्ठावन सीटों का जो चुनाव हुआ है, उन्हें एहसास हो गया कि वो उत्तर प्रदेश भी हार रहे हैं। तो इस किस्म का वो तन्हा एक बच्ची को, ये तो बिल्कुल जंगल राज जैसा हो गया कि पचास साठ कुत्ते एक शेर के पीछे लग गए, शेरनी के पीछे लग गए और उसको खौफजदा करने की कोशिश की। ये चीज़ें बहुत ख़राब है और इस चीज़ों को मैं मैं ये कहता हूँ कि ये सारा खेल तमाशा, ये ये हमारे बच्चे जो हैं, मैं उन बच्चों के लिए भी कहता हूँ जो जो वहाँ भगवा लहराते और आउटसाइडर्स वहाँ पहुँचे। हमारे बच्चे हैं, हमारे देश के बच्चे हैं, उनके पेरेंट्स से मैं कहना चाहता हूँ कि आप अपने बच्चों को क्या बनाना चाहते हो, आप अपने बच्चों को क्या शिक्षा दे रहे हो, क्या हमारे बच्चों को यही संस्कार होने चाहिए जो जो दिए जा रहे हैं। तो राजनीतिक लाभ लेने के लिए इन नौजवानों का कुछ लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, नौकरी नहीं दे सकते, इन्हें इस किस्म के नारे देते हैं, इस किस्म का काम देते हैं। ये देश का नुकसान हो रहा है और हमारे उन बच्चों के मुस्तकबिल का नुकसान हो रहा है। वो बच्चे जो मुस्कान के साथ बदतमीज़ी कर रहे थे, वो विदेश से कहीं से नहीं आए हैं। तो हमारे घर में, हमारे देश के अंदर जो फसाद फैलाना चाहते हैं, जो ये बदउनवानी फैलाना चाहते हैं और ये बेगैरती को राइज करना चाहते हैं, सबसे बड़ी बात कि पर्दा हया का प्रतीक है, बेशर्मी बेहयाई से बचाता है। पर्दा लोगों की बदनिगाही से हमारी बच्ची को बचाता है। तो हिंदू समाज में भी पर्दे की अहमियत है। पर्दे को मैं पूरा राजस्थान में तो औरतों को, ख़वातीन को देखता हूँ, वो तो घूंघट में ही रहती हैं, बाहर निकलती है तो घूंघट में रहती। क्यों उनके घूंघट पे कभी क्यों एतराज़ नहीं करते हो, उनके खिलाफ क्यों आवाज़ नहीं उठाते हो? तो ये तमाशा जो है, मैं उन बच्चों के पेरेंट्स से कहना चाहता हूँ, वो सिर्फ कर्नाटका के नहीं, मैं पूरे हिंदुस्तान के उन बच्चों के पेरेंट्स से कहना चाहता हूँ जो इस किस्म की साजिशों का शिकार हो रहे हैं। हमारे बच्चों का मुस्तकबिल तारीख हो रहा है, यह हमारे देश की ताकत है। ये बच्चे अगर इस किस्म की खुराफात में उलझ जाएंगे, इस किस्म की सियासत में उलझ जाएंगे, तो लोग तो अपना सियासी फ़ायदा उठा के सत्ता बना के बैठ जाएंगे, लेकिन इन बच्चों के नसीब में कुछ नहीं आएगा। मुकदमे आएंगे, जेलें आएंगी और लाठी आएंगी। इसलिए हाथ जोड़कर मैं कहता हूँ कि अपने बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में सोचिए। आप अपने बच्चों को गोडसे बनाना चाहते हैं या गांधीवादी तरीके पर चलाना चाहते हैं, शांति और अमन चाहते हो या दंगा और फसाद चाहते हो। हमारी बेटी के साथ अगर बदतमीज़ी होगी, उसका भाई या उसका बाप उस लड़की के साथ अगर बदतमीज़ी हो जाती, और बिल्कुल लिंचिंग का माहौल था, अगर मीडिया न होती तो उस बच्ची की लिंचिंग हो जाती और एक खबर छपती कि मॉब लिंचिंग में एक लड़की मारी गई।
तो अपने बच्चों को अगर आप हत्यारा बनाना चाहते हो तो आप जानो, हम अपने बच्चों को अच्छा और सच्चा बनाना चाहते हैं। हम अपनी बच्चियों को हयादार, बेहयाई से, बेशर्मी से, बेगैरती से, नग्नता से, आप अगर अपने बच्चों को शॉर्ट्स पहना के रखना चाहते हो, आप जानो, हम आपसे कुछ नहीं कहते, लेकिन हमारी बच्चियां, हम अपने बच्चों पर पर्दा थोपते नहीं हैं अपने शौक से। और उस लड़की ने जिस मजबूती से लड़ाई लड़ी है, ये उसने साबित किया कि उसके माँ बाप ने या घर वालों ने उसके ऊपर नकाब को थोपा नहीं है, बल्कि अपनी खुशी से उसने ओढ़ा हुआ है। तो ख़ास तौर से मेरी अपने उन भगवा अंगोछा लहराने वालों के माँ बाप से मैं दरख्वास्त करना चाहूँगा कि आप अपने बच्चों को हिंदुस्तानी संस्कार देने की कोशिश कीजिए। अच्छे संस्कार होंगे तो बच्चे अच्छे बनेंगे, देश अच्छा बनेगा, देश की तरक्की और खुशहाल होगी, खुशहाली होगी। भारतीय जनता पार्टी की लाइन पर अगर आप चलाते रहोगे तो ये भारतीय जनता पार्टी वाले आपको आज नज़र नहीं आ रहा है, भारतीय जनता पार्टी वाले हमारा नुकसान नहीं कर रहे। मैं पूरी ईमानदारी से कह रहा हूँ, मुसलमानों का नुकसान भारतीय जनता पार्टी ने बिल्कुल नहीं किया है। मुसलमानों का अगर नुकसान अगर नुकसान हुआ है भारतीय जनता पार्टी की वजह से, तो हिंदू समाज का सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है और हमारे देश का सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है। हमारे देश को बिल्कुल बेच डाला गया है। हिंदू समाज से मैं दरख्वास्त करता हूं कि ठंडे दिमाग से मुस्लिम विरोध को अपने दिमाग से निकाल दीजिए थोड़ी देर के लिए। ठंडे दिमाग से ये सोचिए कि असल में जिस लाइन पर देश को चलना चाहिए, क्या देश उस लाइन पर जा रहा है? ये भारतीय जनता पार्टी वाले क्या उस लाइन पर लेकर जा रहे हैं? ये सब कुछ बेचते चले जा रहे हैं। हम हम जो करना चाहते हैं हम नहीं कर सकते जब तक आप लोग खुद खड़े होकर इन तमाम चीज़ों के ख़िलाफ़ नहीं। और अपने बच्चों को, मैं हाथ जोड़ता हूँ आप लोगों के आगे, दरख्वास्त करता हूँ आपसे, अपील करता हूँ आपसे कि अपने बच्चों से अगर मोहब्बत है तो बच्चे जो कुछ भी कर रहे हैं ये उनके लिए अच्छा नहीं है, ये उनको ख़राब रास्ते पर ले जाने का काम कर रहा है। अपने बच्चों का भविष्य के बारे में सोचिए, अपने देश के बारे में सोचिए।